Hi guys, welcome back to my channel. तो गाइस ericsson की तरफ से आ रही सबसे अच्छी अपॉर्चुनिटी के बारे में मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं, जो कि ये फ्रेशर्स के लिए हायरिंग निकली हुई है। तो गाइस अगर आप भी 2024 बैच के हो या 23 बैच के हो या आप 20, 21 या 22 बैच के हो तो ये हायरिंग आप लोगों के लिए होने वाली है, जो कि ये आपका इंजीनियर ट्रेनिंग पोस्ट के लिए ericsson ने आप लोगों के लिए हायरिंग निकाली हुई है। तो गाइज अगर आप भी बीई, बीटेक या अदर ग्रेजुएट डिग्री है आपके पास तो आप इस वीडियो को एंड तक देख सकते हो। आपको इस वीडियो में उनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से रिलेटेड या एक एक स्टेप जो जो उन्होंने उनकी रिक्वायरमेंट है वो उसके बारे में मैं इस वीडियो में डिटेल्स में बात करने वाला हूं। तो चलिए गाइस हम वीडियो का स्टार्ट करते हैं। तो गाइस उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही आपको किसी भी IT industry से रिलेटेड हुआ या आपको किसी भी हायरिंग रिलेटेड अपडेट चाहिए तो आप इस चैनल पे आके डेली बेसिस पे विजिट कर सकते हो। यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे नए नए अपडेट देखने को मिल जाएंगे। साथ ही गाइस हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना और व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो जाना ताकि आपको कोई भी अपडेट्स आए तो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो चलिए गाइस हम वीडियो का स्टार्ट करते हैं। तो गाइस फाइनली अब ऑन स्टॉप की वेबसाइट पे आ चुका हूँ, जहाँ पे ericsson जो है Associate Engineer Trainee रोल के लिए हायरिंग निकाली हुई है। तो गाइज मैं इसके बारे में डिटेल्स में एक एक पॉइंट बात करने वाला हूँ और साथ ही इनकी जो लोकेशन होने वाली है Bangalore की होने वाली है। इसके अलावा गाइज जो इनकी जो एप्लीकेशन की डेडलाइन है अभी छब्बीस डेज बचा हुआ है, तो आप लोग आराम से फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। इनकी जो गाइज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो आपका इंजीनियर इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स होना चाहिए, आपके पास बी और बीटेक की डिग्री जरूर होना चाहिए। तो ये आप लोगों के लिए हायरिंग निकली हुई है। साथ ही गाइज इनका डिटेल्स में बात कर लें तो डिटेल्स में गाइज ericsson जो है Associate Engineer Trainee रोल के लिए हायरिंग निकाली हुई है। And roles and responsibility guys आप लोग एक एक पॉइंट पढ़ लेना यहाँ से क्या क्या आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होने वाली है। और गाइज इसके अलावा गाइज जो इनकी रिक्वायरमेंट है ये आप लोग यहाँ से देख लेना। Person should have good knowledge in on Ericsson radio system, site build installation, site design, site survey and intelligent site survey में आपके पास अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। साथ ही गाइज इन साइट इंजीनियरिंग डॉक्यूमेंट्स में एक्सपीरियंस होना चाहिए, जैसे कि T S S R technical site survey report में आपका अच्छा एक्सपीरियंस होना चाहिए। S I D as a build and site acceptance में भी आपकी अच्छी पकड़ होनी चाहिए। इसके अलावा guys exposures and tools AutoCAD Revit will be added advantage, ये सारे जो रिक्वायरमेंट्स है जो कि ericsson की तरफ से मांगी गई है आप लोगों के लिए, तो ये आपके पास होना चाहिए। साथ ही गाइस इनकी जॉब लोकेशन की बात कर लें एडिशनल इन्फॉर्मेशन में तो Bangalore इनकी लोकेशन होने वाली है। साथ ही सैलरी अभी इन्होंने ओपन नहीं किया है। और गाइस वर्क डिटेल्स की बात कर लें तो आपका five days in a week work होने वाली है, तो इसके लिए आप लोग प्रिपेयर रहना। जॉब टाइप एंड टाइमिंग की बात कर लें तो जॉब टाइप आपका ऑफिस होने वाला है। तो सबसे पहले कि ये वर्क फ्रॉम ऑफिस ये जॉब होने वाली है, जॉब टाइमिंग फुल टाइम होने वाली है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ericsson की तरफ से बताया गया है इनकी जॉब प्रोफाइल के लिए, तो आप लोग एक बार देख लेना और आप लोग इस वेबसाइट पे आके फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। चलिए गाइस फिर आपसे मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।